Hello friends, welcome again to our channel. और प्रोपेलर की सीरीज़ का पार्ट 4 आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। पार्ट 3 हम जो है कंप्लीट कर चुके हैं और I hope आप तीनों वीडियोस देख चुके होंगे। तो ये स्टार्ट करते हैं पार्ट 4। और पार्ट 4 में हम सबसे पहले डिस्कस करेंगे power development in turboprop engine. तो टर्बोप्रॉप इंजन में पावर डेवलपमेंट को आज हम डिस्कस करेंगे। तो यार नॉर्मली अगर मैं डिस्कस करूं यहाँ पे, तो सबसे पहले मान लो कि ये हमारा हब हो गया, ये हमारा प्रोपेलर हो गया, राइट। अब यहाँ से क्या होगा, ये आरजी केसिंग के थ्रू यहाँ पे कंप्रेसर होगा, यहाँ पे कंप्रेसर्स होगा, कंप्रेसर के बाद यहाँ पे जो है कंबशन चैम्बर होगा, यहाँ पे हमारी टरबाइन असेंबली होगी एंड then यहाँ पे हमारा एग्जॉस्ट होगा। तो ये अगर मैं इस इंजन की मैं अगर बात करूँ तो यहाँ से जो हमारा फ्यूल है, यहाँ पे हमारा फ्यूल की बर्निंग होगी, वहाँ से जो एनर्जी डेवलपमेंट होगा, जो एनर्जी बनेगी, जो एनर्जी निकलेगी, वो क्या करेगी, हमारी टरबाइन को मूव करेगी। जो एनर्जी यहाँ से निकलेगी वो क्या करेगी, to turn the propeller, propeller को वो टर्न करेगी। वो कैसे टर्न करेगी प्रोपेलर को, वो प्रोपेलर को टर्न करती है, कैसे करती है, ये एनर्जी जो है यहाँ से जो कंप्रेसर है हमारा, यहाँ से हमारा एयर फ्लो आ रहा है, ये कंप्रेसर हो गया। ये जो कंप्रेसर है ये एयर को कंप्रेस करके यहाँ से जो एयर आएगी यहाँ से बर्न होगी। पहले एयर कंप्रेस हुई है, फिर वो बर्न हुई है, then वो एकदम से जो है यहाँ से हाई स्पीड में इस जो हमारा जो टरबाइन असेंबली है उसको रोटेट करेगी और ये एक शाफ्ट से जो है लिंक होगा थ्रू the RG assembly और वहाँ से हमारे प्रोपेलर को रोटेट करेगा। तो कुल मिला के जो ये एनर्जी है ये प्रोपेलर को टर्न करेगी। टर्न करने के लिए ये क्या करेगी, ये जो इस शाफ्ट के थ्रू ये आरजी असेंबली को भी ड्राइव करेगी और थ्रस्ट भी ये प्रोड्यूस करेगी, राइट। तो ये कुल मिला के है। बाकी हम जो है सेपरेटली आगे डिस्कस करेंगे, जब हम टाइप ऑफ प्रोपेलर डिस्कस करेंगे उसमें हम एकदम डीप से एक्सप्लेन करेंगे आपको types of propeller में। तो यार अब हम बात करें कि जो हमारी फ्यूल सप्लाई है उसको हम कैसे इंक्रीज करेंगे। यार फ्यूल सप्लाई को इंक्रीज करने के लिए हमारे पास थ्रोटल वाल्व्स होते हैं। थ्रोटल वाल्व होंगे जो कि पायलट जो कॉकपिट से थ्रोटल वाल्व को ओपन करेगा वो फ्यूल सप्लाई को कंट्रोल कर सकते हैं। अगर उनको ज़्यादा फ्यूल सप्लाई अगर इंजन में भेजनी है तो हम थ्रोटल वाल्व को ज़्यादा इंक्रीज़ करेंगे तो फ्यूल सप्लाई इंक्रीज़ हो जाएगी। तो मेनली अगर मैं बात करूं टर्बोप्रॉप इंजन की, तो उसमें जो पावर जो होगी, जो भी इंजन की जो पावर है वो मेजर करेंगे हम टॉर्क में। मान लो कि हमारे पास कोई टर्बोप्रॉप इंजन है तो हमने उसकी पावर को टॉर्क में हम मेजर करेंगे। टॉर्क को मैं अगर बात करूं, अगर टॉर्क क्या है, तो टॉर्क यार कुछ नहीं है, ये फंक्शन है एक रेजिस्टेंस to rotation. और टॉर्क को हमने पिछले वीडियोस में भी डिस्कस किया है कि इंजन का जो है टॉर्क प्रोड्यूस होता है, ये वही टॉर्क है। अगर मान लो टॉर्क किसी इंजन का ज़्यादा है तो उस इंजन के propellers को रोटेट करने में ज़्यादा पावर रिक्वायरमेंट होगी अगर टॉर्क ज़्यादा है तो। अगर ज़्यादा टॉर्क है तो ग्रेटर पावर चाहिएगी टू टर्न the propellers. तो उसके लिए हमें क्या करना होगा भाई, टॉर्क ज़्यादा हो गया तो हमें फ्यूल सप्लाई को भी इंक्रीज करना पड़ेगा अगर टॉर्क ज़्यादा है तो, राइट। बाकी टॉर्क को हम जो पिच है, जो प्रोपेलर की ब्लेड्स का पिच है उसको चेंज करके भी हम टॉर्क को कम या ज़्यादा कर सकते हैं किसी भी प्रोपेलर का, राइट। तो नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे turboprop configuration. Turboprop configuration. तो यार इन जो टर्बोप्रॉप कॉन्फ़िगरेशन है इसमें हम मेनली तीन कॉन्फ़िगरेशंस को हम डिस्कस करेंगे आज। पहला जो होगा वो होगा कपल्ड पावर turbine engine. जो सेकंड वन होगा वो होगा free turbine engine and जो लास्ट वन होगा वो होगा कंपाउंड इंजन, राइट। तो ये तीन कॉन्फ़िगरेशंस हम टर्बोप्रॉप का डिस्कस करेंगे। तो ये स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कपल्ड पावर turbine engine की। तो यार जैसे नाम से शो हो रहा है कि कपल्ड पावर turbine engine हमने डिस्कस किया था। मान लो कि ये हमारा कोई इंजन है, राइट, ये हमारा इंजन है। तो इसमें ये हमारा जो है प्रोपेलर हो गया। अब ये propeller through the RG assembly, this is RG reduction gear assembly, right, ये हो गया आरजी असेंबली। इसके थ्रू इसके बाद जो है कंप्रेसर असेंबली होती है, जो हमारी एयर को पहले कंप्रेस होती है, फिर यहाँ पे हमारी एयर बर्न होती है कंबसन चैम्बर में। Then combustion के बाद यहाँ पे जो एयर है वो एक्सपेंड होती है और यहाँ से हमारी टरबाइन असेंबली को रोटेट करती है। Then यहाँ से हमारा आ गया जेट पाइप या फिर एग्जॉस्ट, राइट, एग्जॉस्ट असेंबली।
तो यार मेनली मैं बात करूं अगर कपल्ड पावर की, तो नाम हो रहा है कपल्ड पावर। इसमें जो हमारी टरबाइन असेंबली होगी या फिर you can say that power turbine जो है that will be linked with the compressor turbine, ठीक है। यहाँ से ये लिंक होगा और ये आरजी केसिंग से लिंक होगा और ये हमारे प्रोपेलर को रोटेट करेगा। मीन्स क्या, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ कपल्ड की तो इसमें मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, आपको याद रहेगा उससे, कंप्रेसर टरबाइन जो है वो लिंक रहेगा पावर टरबाइन से, राइट। ये हो गया हमारा कपल्ड पावर टरबाइन इंजन में। सिमिलरली मैं बात करूं अगर free turbine engine की, तो यार free turbine engine जैसे कि नाम आपको बता रहा है, इसमें जो कंप्रेसर असेंबली जो होगी उससे डायरेक्ट लिंक नहीं होगा। क्या नहीं होगा, यहां से मैं अगर इसको लिखना चाहूं तो मैं लिखूंगा compressor turbine is not connected with the power turbine, ठीक है। वो कैसे होगा, ये देखिए, वो होगा ऐसे। ये हमारा कंप्रेसर टरबाइन है, इसके बीच से ऐसे जाके सीधा पावर टरबाइन होगा। मींस यहाँ आपका जो कंप्रेसर टरबाइन है वो पावर टरबाइन से कनेक्टेड नहीं है। इसमें क्या था, कनेक्ट था कपल्ड में, इसमें क्या है, कनेक्ट नहीं है। यहाँ से बीच से जाएगा, यहाँ से होलो है, यहाँ से बीच से ये रोटेट करेगा, कंप्रेसर अपना सेपरेट रोटेट करेगा, राइट। तो ये है हमारा free turbine engine. अब एक आता है compound turbine engine. तो यार हमारा जो इंजन है उसको ज़्यादा एफिशिएंट बनाने के लिए, किसी भी इंजन को ज़्यादा एफिशिएंट बनाने के लिए अगर उसकी जो ये एयर फ्लो है, जो इनकमिंग एयर फ्लो होगा, जो इनकमिंग एयर होगी, उसको अगर हम ज़्यादा कंप्रेस कर दें, मतलब मल्टीपल स्टेजेस में अगर उसको कंप्रेस किया जाए, लाइक यहाँ पे हम एक और कंप्रेसर असेंबली रख देंगे, एक और कंप्रेशन की स्टेज रख देंगे, then क्या होगा, हमारी जो एयर जो होगी वो हाईली कंप्रेस होके यहाँ पे जो है बर्न होगा फ्यूल के साथ में। Then क्या होगा, हमारे जो इंजन है उसकी एफिशिएंसी इंक्रीज हो जाएगी, ज़्यादा पावर वो जनरेट करेगा, राइट। तो इसको हम बोलते हैं मल्टी स्टेजेस। यहाँ पे मल्टी स्टेज हमारा कंप्रेशन का हो गया है और ये क्या होगा, इससे कनेक्टेड नहीं रहेंगे like the free turbine engine, और इसी को हम बोलते हैं कंपाउंड इंजन। I hope आपको coupled, free and compound turbine engines में आपको समझ में आ गया होगा सारा। इसमें मल्टीपल स्टेज होते हैं, तो इसमें अगर हम लिखना चाहें तो इसमें हम लिख देंगे मल्टीपल स्टेजेस, ठीक है। फॉर रिक्रिएटिंग एनर्जी हम लिख सकते हैं, या to make our engine more efficient हम इसको बोल सकते हैं। हमने मल्टीपल स्टेजेस हमने इसकी कर दिया है। तो ये तीन कॉन्फ़िगरेशंस थी हमारे टर्बोप्रॉप की। I hope आपको समझ में आया होगा। तो यार नेक्स्ट हम बात करेंगे वाइब्रेशनल फोर्सेस एंड रेजोनेंस। तो यार जब हमारा प्रोपेलर है, जब ये हमारा प्रोपेलर ये रोटेट करेगा then क्या होगा यार, ये थ्रस्ट प्रोड्यूस करेगा। हमने डिस्कस किया था जब हमारा प्रोपेलर थ्रस्ट प्रोड्यूस बाय ये प्रोपेलर, तो जब हमारा प्रोपेलर रोटेट करेगा तो ये प्रोड्यूस करेगा थ्रस्ट, राइट। और जब हमारा प्रोपेलर रोटेट करेगा, थ्रस्ट प्रोड्यूस करेगा, then इस पे कुछ फोर्सेस एक्ट होंगे हमारे प्रोपेलर पे। Forces will act on our propeller. तो जब ये फोर्सेस एक्ट होंगे तो उनसे वाइब्रेशंस प्रोड्यूस होंगे हमारे प्रोपेलर में, वाइब्रेशंस will produce. अब ये वाइब्रेशंस जो होंगे वो मेनली टू टाइप्स के होंगे। जब हमारे प्रोपेलर रोटेट करेगा तो उसमें जो फोर्सेस जो एक्ट होंगे वो मेनली होंगे aerodynamic forces and mechanical forces. तो हम बोल सकते हैं कि एरोडायनेमिक फोर्सेस से जो वाइब्रेशंस होंगे वो होंगे एरोडायनेमिक वाइब्रेशंस, और जो मैकेनिकल फोर्सेस से जो वाइब्रेशन होंगे वो होंगे mechanical vibrations. So two types के जो हमारे वाइब्रेशंस जो होंगे हमारे प्रोपेलर में वो होंगे एरोडायनेमिक वाइब्रेशन और मैकेनिकल वाइब्रेशन। तो यार अगर ये वाइब्रेशन एक लॉन्ग टाइम तक, प्रोलॉन्ग्ड टाइम तक अगर ये वाइब्रेशन रहते हैं तो हमारे प्रोपेलर का जो स्ट्रक्चर है, स्ट्रक्चर फेलियर हो जाएगा, या फिर हमारे प्रोपेलर का जो मटेरियल है वो फेल हो जाएगा अगर ये वाइब्रेशंस एक लॉन्ग टाइम तक रहते हैं तो। मेनली जो हमारा आज के जो मोस्टली एयरक्राफ्ट्स हैं उनमें एयरफ्रेम, इंजन एंड प्रोपेलर, ये जो कॉम्बिनेशन है वो इस तरह से कॉम्बिनेशन किया जाता है कि जो हमारा वाइब्रेशनल स्ट्रेस है हमारे प्रोपेलर के ऊपर या फिर हमारे एयरक्राफ्ट के ऊपर जो भी वाइब्रेशनल स्ट्रेस है वो मैक्सिमम स्ट्रेस जो है वो एलिमिनेट हो जाता है हमारे एयरफ्रेम, इंजन और प्रोपेलर कॉन्फ़िगरेशन से।
एयरफ्रेम इंजन और प्रोपेलर कॉन्फ़िगरेशन से। सो मेनली और बाकी डिपेंड करता है कि भाई हमारा जो प्रोपेलर है वो किस मटेरियल का बना है, कि वो कितना लॉन्ग लास्ट जो है टॉलरेट कर सकता है वाइब्रेशनल स्ट्रेसेस को। मटेरियल की मैं अगर बात करूं तो हमारा प्रोपेलर है वो डिफरेंट मटेरियल से जो है बनता है और डिफरेंट टाइप्स के मटेरियल से जो है हम बना सकते हैं हमारे प्रोपेलर को। वो हम अभी आगे डिस्कस करेंगे कि हमारे प्रोपेलर में क्या क्या मटेरियल्स जो है वो यूज़ होते हैं। तो आइए सबसे पहले हम उसी टॉपिक को ले लेते हैं कि मटेरियल्स यूज्ड इन प्रोपेलर। तो यार अगर बात करें materials used in our propeller तो सबसे पहले हम बात करेंगे वुड की। तो यार जब हमारा फर्स्ट फ्लाइट हुआ था 1903 में, तब यार वुड प्रोपेलर होते थे। और वुड प्रोपेलर मेनली हम यूज़ करते हैं यार जब हमारे कोई स्मॉल लाइट एयरक्राफ्ट है, स्मॉल एयरक्राफ्ट है हमारा, और जो हमारा एयरक्राफ्ट तो स्मॉल है ही है, प्लस उसके अंदर हम बात करेंगे भाई कोई ज़्यादा लॉन्ग रेंज एयरक्राफ्ट हमारा नहीं है, स्मॉल रेंज एयरक्राफ्ट है, ज़्यादा हाई एल्टीट्यूड पे नहीं जाएगा, तो उसमें हम मेनली क्या करते हैं, वुड प्रोपेलर को हम यूज़ करते हैं। और वुड प्रोपेलर को उस टाइम पे यूज़ करना एक काफ़ी ज़्यादा you can say advantages थे, क्योंकि जो वुड है यार वो लाइट इन वेट थी सबसे पहले तो, लाइट इन वेट, राइट। उसके बाद इकोनॉमिकली अगर हम बात किया जाए तो उसमें जो प्रोडक्शन था वो भी काफ़ी अच्छा होता था। कंस्ट्रक्शन की अगर मैं बात करूं तो कंस्ट्रक्शन भी काफ़ी सिंपल रहता है हमारे वुड का, सिंपल कंस्ट्रक्शन था इसका। एंड बात करें अगर रिप्लेसमेंट की, मैं अगर बात करूं तो ईज़ ऑफ रिप्लेसमेंट, ठीक, कोई भी आपको रिप्लेस करनी है तो ईजिली आप उसको रिप्लेस कर देते हो, राइट। तो वुड का जो है फ़ायदा भी था। और हम बात करें अगर मेनली जो इसमें जो वुड यूज़ होती थी वो होती थी ऑक ट्री का जो वुड है वो हम यूज़ करते हैं, बिर्च वुड भी हम जो है यूज़ करते थे पहले। तो हम बात करें इसमें हम मेनली जो मान लो कि हमें प्रोपेलर बनाना है, ब्लेड बनानी है एक, तो हमने वुड का जो है उसको वुड का एक ब्लेड बना दिया और उसके बाद में रेजिन्स के साथ में लेयर से उसको चिपका दिया और उसके ऊपर एक फैब्रिक कवरिंग लगा दी ताकि उसको स्ट्रेंथ मिल सके। एक फैब्रिक का कोटिंग हम वहाँ पे कवरिंग कर देते हैं वहाँ पे रेजिन्स ग्लू लगा के, ताकि उसका जो स्ट्रेंथ है वो इंक्रीज हो जाए। तो मेनली ये करते हैं। और जो हमारा जो प्रोपेलर का जो लीडिंग एज है उस पर हम एक मेटल का स्ट्रिप लगा देते हैं और टिप के ऊपर भी जो है ये मेटल के रहेंगे। और ये मेटल के इसलिए रहेंगे जब हमारा प्रोपेलर रोटेट करेगा तो इसमें कोई पार्टिकल जब स्ट्राइक करेंगे तो उसको हमारी वुड को डैमेज ना करे, तो ये हमें क्या कर दिया, एक मेटल की स्ट्रिप्स हमें यहाँ पे लगा दिया है।
टिप के ऊपर भी जो हमारा मेटल रहेगा, और ये क्या रहेगा, एक काउंटरसंक रिवेट आप बोल लो या फिर स्क्रू आप उनको बोल सकते हैं। काउंटर स्क्रू का यूज़ करके इनको इसमें फिक्स कर दिया जाता है, राइट। Then जो ये हमारे काउंटरसंक जो स्क्रू या रिवेट जो हमने यूज़ किए थे, इनको हम क्या करते हैं, सोल्डर करते हैं और एक फाइल करके इस सरफेस को हम स्मूथ कर देते हैं, ताकि जो हमारा जो फ्लो है वो स्ट्रीमलाइन फ्लो रहे, वहाँ पे टर्बुलेंस ना हो। तो यहाँ पे हमने इनको जब फाइल कर दिया तो एकदम स्मूथ हो जाएगा यहाँ पे। बाकी यहाँ पे हमारे होल्स भी रहते हैं, अगर कोई भी मॉइस्चर अगर हो तो वो एक जो हमारा सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है उसके द्वारा वो बाहर चला जाए, तो वो भी इस पर्पज से रहता है। यहाँ पे होल्स रहते हैं तो स्मॉल स्मॉल होल होते हैं near by the tip, tip के नियर में रहते हैं, तो वो सेंट्रल फोर्स से वो आउट हो जाता है हमारा मॉइस्चर। मेटल प्रोपेलर की मैं अगर बात करूं तो इसमें हम मेनली यूज़ करते हैं फोर्जिंग का, और फोर्जिंग करके हम प्रोपेलर बनाते हैं। एक हाई स्ट्रेंथ एल्यूमिनियम अलॉय आप मान लो कि हमने ले लिया और उसको हम फोर्जिंग करके जो है प्रोपेलर बना देते हैं। उसके बाद प्रोपेलर का बैलेंसिंग, एनोडाइजिंग, लाइक ये सब करके हम उसको रेडी करते हैं। तो यार बैलेंसिंग हम कर देते हैं ताकि वाइब्रेशंस हमारे प्रोपेलर में ना हो, और ये हम इसलिए करते हैं ताकि कोरोजन ना हो, उसके लिए हम क्या करते हैं, एनोडाइजिंग करते हैं। Then अगर हम बात करें एल्यूमिनियम अलॉय है यार मेनली एक mostly widely use in our aircraft, तो उसमें क्या है, एक सबसे पहले तो ये लाइट इन वेट है और इसको हम इजीली जो है मशीनिंग और ग्राइंडिंग से जो है जब हम प्रोपेलर का ब्लेड बनाएंगे या फिर प्रोपेलर को बनाएंगे तो मशीनिंग और ग्राइंडिंग करके हम इजीली जो है एरोफॉइल का फिनिश उसमें दे देते हैं और उसके बाद उसको फिनिशिंग और एनोडाइजिंग करके उसको हम रेडी कर देते हैं। <clears throat> यही अगर हम बात करें स्टील प्रोपेलर की, तो यार स्टील में क्या होता है, स्टील मेनली ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट में ज़्यादा यूज होता है। जो स्टील का जो प्रोपेलर है वो मेनली ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट में हम उनको यूज़ करते हैं। और ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट में भी मैं अगर बात करूं, क्योंकि स्टील में वेट ज़्यादा है तो हम उसको एक होलो अंदर से वो रहता है, वो हमारा प्रोपेलर जो होगा वो अंदर से होलो रहेगा, उसको भी हम फोर्ज करके और मशीनिंग करके और होलो इसलिए करते हैं कि भाई वेट रिड्यूस किया जाए। तो मेनली स्टील में हम स्टील को हम ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट में यूज़ करते हैं। बाकी आजकल तो कंपोजिट मटेरियल्स का यूज होने लग गया है हमारे प्रोपेलर में। और जैसा कि नाम बता रहा है कि कंपोजिट मटेरियल्स, तो यार कंपोजिट की मैं अगर बात करूं तो कंपोजिट में हम मेनली यूज़ करते हैं एक तो फाइबर को, एंड दूसरा हम यूज़ करते हैं मैट्रिक्स को। और ये हमने जो है पहले डिस्कस कर चुके हैं वीडियोस में, हमारी वीडियोस में जाके आप देख सकते हो। कंपोजिट मटेरियल्स का हमने एक वीडियो बनाया हुआ है और उसमें हमने इसको एक्सप्लेन किया था कि कंपोजिट मटेरियल्स क्या होते हैं। Materials used in our aircraft का कोई वीडियो होगा, आप जाके देख सकते हो हमारे चैनल पे, उसमें हमने डीपली इसको एक्सप्लेन किया हुआ है। तो फाइबर प्लस मैट्रिक्स को हम यूज़ करते हैं कंपोजिट में, और मेनली फाइबर हम ले लेते हैं, ग्लास ग्रेफाइट या फिर केवलार हम ले लेते हैं। और मैट्रिक्स को मैं अगर बात करूं तो मैट्रिक्स में कोई भी thermosetting resin like you can say epoxy हमने ले लिया, तो उसको हम जो है यूज़ करके जो है हम हमारा प्रोपेलर को बना सकते हैं। तो कंपोजिट मटेरियल का आजकल ज़्यादा मतलब जैसे जैसे हमारी मेटलर्जी में जो है इंक्रीज हुआ, नई नई खोज हुई, नई नई, तो जैसे ही मेटलर्जी आगे बढ़ी तो लेटेस्ट क्या है कि कंपोजिट मटेरियल्स का हम यूज़ करते हैं। ये लाइट इन वेट होते हैं, स्ट्रेंथ भी इनकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी रहती है। तो कंपोजिट मटेरियल्स के भी हमारे प्रोपेलर ब्लेड्स हम, तो यार अब हम बात करेंगे टाइप ऑफ प्रोपेलर की। तो यार टाइप्स की जब मैं बात करूंगा, types of propeller, तो उसमें सबसे पहले हम बात करेंगे fixed pitch propeller. Fixed pitch propeller. Second one is ground adjustable propeller. Third one is variable pitch propeller. Fourth one is counterweighted propeller. Fifth one is double acting propeller. Sixth one is single acting propeller. Seventh is constatnt speed propeller, and the last one is hydromatic propellers. तो ये प्रोपेलर हम आज डिस्कस करेंगे, एक एक करके हम इसको डिस्कस करेंगे और in the end of the video आपको ये पूरे प्रोपेलर का कॉन्सेप्ट जो है वो समझ में आ जाएगा। सबसे पहले हम बात करेंगे फिक्स्ड पिच प्रोपेलर की। तो बात करते हैं फिक्स्ड पिच प्रोपेलर की। तो यार जो फिक्स्ड पिच जो प्रोपेलर है, जैसा कि नाम शो कर रहा है कि फिक्स्ड पिच, इसका पिच हम चेंज नहीं कर सकते, इसका जो पिच है वो फिक्स रहता है। जब हमारा प्रोपेलर है, जब उसको हमने बनाया तो वो एक वन पीस में प्रोपेलर बनाया। ये हमारा प्रोपेलर है, ये वन पीस में है, राइट। ये पूरा एक वन पीस प्रोपेलर है, इनको हम पिच को हम चेंज नहीं कर सकते, इनका पिच फिक्स्ड है, वो चेंज होगा ही नहीं, ना तो फ्लाइट में ना ऑन ग्राउंड, ये हमेशा फिक्स्ड रहेगा। और मेनली जो इस टाइप के जो propellers हैं वो डिज़ाइन किए जाते हैं for the best efficiency at a particular rotational और फॉरवर्ड स्पीड। आप लिख सकते हैं these are designed for best efficiency at one rotational and forward speed, right. और बात करें इनके यूज़ की तो यार जो हमारे फिक्स्ड पिच प्रोपेलर हैं वो मेनली यूज़ किए जाते हैं low power, low speed, low range और लो एल्टीट्यूड के लिए हमारे ये फिक्स्ड पिच प्रोपेलर को हम वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। जब हमारी लो पावर हमें रिक्वायरमेंट है, स्पीड हमें ज़्यादा नहीं चाहिए, ज़्यादा रेंज हमें हमारे एयरक्राफ्ट का नहीं चाहिए, जो एल्टीट्यूड है वो हाँ हमारे एयरक्राफ्ट का हमें ज़्यादा नहीं चाहिए, तो वहाँ पे हम फिक्स्ड पिच प्रोपेलर को यूज कर सकते हैं। तो ये था हमारा फिक्स्ड पिच प्रोपेलर। नेक्स्ट हम बात करेंगे ग्राउंड पिच प्रोपेलर की, सॉरी ground adjustable propeller की। तो यार नाम सजेस्ट कर रहा है कि ground adjustable propellers. तो यार ये भी अगर बात करूं मैं इन फ्लाइट की, अगर मैं फ्लाइट की बात करूं तो ये भी एक्ट होंगी as a fixed pitch propeller. Air में तो ये फिक्स्ड पिच प्रोपेलर की तरह ही एक्ट करेंगे, बट ऑन the ground क्या है कि हम जब हमारा एयरक्राफ्ट ग्राउंड पे आएगा तो हम उसकी जो प्रोपेलर की जो पिच है उसको हम चेंज कर सकते हैं, उसके हम क्लैंप्स को लूज करके और वो मैकेनिज्म को हम वहाँ से उसका पिच चेंज कर सकते हैं ऑन ग्राउंड ओनली। एयर में वो as a fixed pitch propeller ही काम करेगा। तो ये भी सेम, जहाँ पे लो पावर चाहिए, ज़्यादा स्पीड नहीं चाहिए, ज़्यादा रेंज नहीं चाहिए, ज़्यादा एल्टीट्यूड नहीं हमारे एयरक्राफ्ट का, वहाँ पे हम इनको यूज़ कर सकते हैं। और ये टू पीस हब होता है, जैसे कि वो एक सिंगल पीस था तो इसमें टू पीस, इसमें हम वुड मेटल कोई भी हम इसमें मेटल यूज़ कर सकते हैं, बट ऑन ग्राउंड जब हमारा एयरक्राफ्ट होगा तभी हम इसकी पिच को चेंज कर पाएंगे, राइट। तो ये है हमारा ground adjustable propeller. तो यार जो थर्ड प्रोपेलर की हम बात करेंगे वो है variable pitch propeller.
तो हम इसको क्या करते हैं, इन फ्लाइट में भी हम इसकी पिच को हम चेंज कर सकते हैं। एक hydraulically actuated pitch change cylinders होते हैं और hydraulically actuated pitch change cylinders होते हैं। हम इन फ्लाइट में भी हमारे propellers की जो पिच है उसको हम चेंज कर सकते हैं। इसमें हम मेनली तीन स्टेप को हम याद रखेंगे। जैसे कि मान लो हम एक फाइन पिच का जो ऑयल सप्लाई है वो जैसे इंक्रीज करते हैं। फर्स्ट में हम करेंगे oil supply to fine pitch, to fine pitch. इसमें क्या होगा, हमारा आरपीएम जो है इंक्रीज हो जाएगा, ठीक है, जब पिच फाइन होगी तो। सेकंड वन है हमारा ऑयल है वो हम शट ऑफ कर दें, या उसको हम बोलते हैं hydraulic lock. In that case RPM जो है वो क्या रहेगा, कांस्टेंट, राइट। थर्ड जो है वो होगा drain of fine pitch oil to the scavenge. Scavenge pump में या फिर स्केवेंज टैंक में जो है उसको हम अगर ड्रेन करते हैं तो उससे हमारा आरपीएम जो होगा वो ड्रॉप हो जाएगा, क्योंकि हमारा प्रोपेलर है वो मूव करेगा fine pitch to the coarse pitch और हमारा आरपीएम क्या हो जाएगा, ड्रॉप हो जाएगा। तो ये आपको अगर अभी समझ में नहीं आया है तो ये आपको समझ में आएगा जब हम डिस्कस करेंगे single acting propeller and double acting propeller, उसमें आपको एकदम एक्सप्लेन हो जाएगा ये सारी एक एक चीज़ें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सिंगल एक्टिंग प्रोपेलर की, फिर हम डिस्कस करेंगे डबल एक्टिंग प्रोपेलर और कांस्टेंट स्पीड प्रोपेलर को। तो आइए स्टार्ट करते हैं। फिर नेक्स्ट जो हम बात करेंगे वो हम बात करेंगे सिंगल एक्टिंग प्रोपेलर। अगर सिंगल एक्टिंग प्रोपेलर की मैं अगर बात करूं तो इसमें सबसे पहले हम एक छोटा सा टॉपिक लेंगे, वो लेंगे काउंटरवेट्स का। काउंटरवेट्स और काउंटरवेट्स भी आपको समझ में आ जाएंगे जब मैं इसको सिंगल एक्टिंग को पूरा आपको डायग्राम के साथ एक्सप्लेन करूंगा तब आपको समझ में आ जाएंगे। अभी आप ये समझ लो कि काउंटरवेट्स जो हैं वो फिट होते हैं। मान लो कि ये हमारे प्रोपेलर हैं, राइट। तो यहाँ इन propellers के साथ में इनकी रूट में जो है काउंटरवेट्स होते हैं और मेनली जो काउंटरवेट हैं, काउंटरवेट्स जो है वो 90 degree to the chord line, ठीक है, कॉर्ड लाइन के 90 डिग्री में जो है ये हम इनको फिक्स कर देते हैं यहाँ पे। अब ये कैसे काम करते हैं, क्या काम करते हैं वो हम समझेंगे विद डायग्राम।
मान लो कि ये हमारा हब है और ये हमारा प्रोपेलर है, ये हमने एक सिंगल व्यू से हमने ले लिया है। अब क्या होगा, इसके पीछे जो है, ये प्रोपेलर के पीछे का व्यू मैं अगर आपको दूं तो इस डायग्राम में मैं इसको आपको ऐसे एक्सप्लेन करूंगा। ये हमारा पिस्टन हो गया, राइट, और ये हमारे पिस्टन से लिंक, और ये हमारा हो गया काउंटर वेट। ये इसको मैं डार्क कर देता हूँ काउंटर वेट को, ये पूरा डार्क हो गया, ठीक है। तो ये हमारा हो गया काउंटर वेट। अब यहाँ से क्या होगा, जो आरपीएम गवर्नर है वहां से क्या होगा, जो हमारा इंजन का जो प्रेशर, ऑयल प्रेशर है, वो यहाँ पे आएगा और हमारी पिस्टन को पुश करेगा, ठीक है। जब हमारी पिस्टन को पुश करेगा तो ये पिस्टन पीछे जाएगी, तो ये भी पीछे की तरफ मूव होगा, हमारा काउंटरवेट पीछे की तरफ मूव होगा, और जो हमारा जो ये ब्लेड है ये भी फाइन पिच की तरफ मूव हो जाएगा। मीन्स ये अभी ये जो एंगल है ये डिक्रीज हो जाएगा, जो पिच एंगल है वो डिक्रीज हो जाएगा। मीन्स हमारा प्रोपेलर है वो उसकी पिच जो है वो कम हो जाएगी। अब पिच जैसे ही डिक्रीज होगी हमारे प्रोपेलर का जो आरपीएम है वो इंक्रीज हो जाएगा। यही हमने स्टेप नंबर 1 में कहा था, जब हमने आपको variable pitch propeller बताया था, उसमें हमने कहा था कि oil supply to the fine pitch, तो ये हमारी ऑयल सप्लाई है टू the fine pitch, और जैसे ही हम ऑयल सप्लाई करेंगे टू the fine pitch की तो हमारा जो आरपीएम है वो इंक्रीज हो जाएगा। सेकंड जो पॉइंट था वो हमारा था ऑयल शट ऑफ और हाइड्रोलिक लॉक। उसमें हमारा जो आरपीएम था वो कांस्टेंट हो गया था। तो वो कैसे होगा, जब हमने यहाँ पे हाइड्रोलिक लॉक लगा दिया, राइट, तो उससे जितना पिच प्रोपेलर का चेंज कर लिया हमारे प्रोपेलर ने उतना ही पिच रहेगा। मीन्स हमारा जो प्रोपेलर है वो कांस्टेंट आरपीएम से रोटेट करता रहेगा। जो थर्ड पॉइंट था वो था drainage of the fine pitch oil back to the scavenge. अब अगर हम इसको ड्रेन करेंगे, ठीक है, ये वापसी आ गया। अब क्या होगा, ये जो हमारा काउंटरवेट है ये हमारे काउंटरवेट के ऊपर क्या है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स एक्ट होगा। उससे क्या होगा, हमारा प्रोपेलर फिर से हमारे प्रोपेलर की पिच है वो क्या हो जाएगी, कोर्स पिच हो जाएगी, मीन्स पिच इंक्रीज हो जाएगी। कोर्स पिच मतलब इंक्रीज हो गई पिच, और हमारे प्रोपेलर का जो आरपीएम है वो डिक्रीज हो गया। और यही पॉइंट नंबर 3 में मैंने आपको कहा था कि जैसे ही drainage of the fine pitch oil होगा वहाँ पे हमारे प्रोपेलर का जो आरपीएम है वो डिक्रीज हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, क्योंकि ये हमारा काउंटरवेट है और काउंटरवेट जो हमारे लगे हुए हैं उनके से क्या होगा, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के द्वारा हमारे जो पिच है वो इंक्रीज हो जाएगी। तो ये था हमारा single acting propeller. I hope आपको समझ में आया होगा single acting propeller. अब हम बात करेंगे double acting propeller की।
तो यार अब हम बात करेंगे double acting propeller की। Double acting propeller, तो double acting propeller की मैं अगर बात करूं तो single acting propeller से सिमिलर ही double acting propeller है, सिर्फ फर्क ये है इसमें कोर्स पिच ऑयल का लाइन जो है, कोर्स पिच ऑयल का जो लाइन है वो सेपरेट रहेगा और जो फाइन पिच ऑयल है उसका जो लाइन है वो सेपरेट रहेगा, बाकी सब सेम है। लाइक this, ये हमारा प्रोपेलर हो गया और यहाँ पे ये पिस्टन हो गया और ये इससे लिंक्ड है, इसका पार्ट है, और यहाँ पे ये काउंटरवेट्स हैं, राइट। अब इसमें क्या होगा, एक लाइन होगा हमारा कोर्स पिच का और एक लाइन होगा हमारा फाइन पिच का। अब उसमें क्या है, जैसे ही हमारा फाइन पिच वाला लाइन आएगा, ये आएगा, ये इसको क्या करेगा, पुश करेगा। जैसे ये इसको पुश करेगा हमारे प्रोपेलर का जो पिच है वो कम हो जाएगा, हमारे प्रोपेलर की फाइन पिच हो जाएगी, आरपीएम इंक्रीज हो जाएगा और यहाँ से जो ये ऑयल है ये यहाँ से ये रिटर्न चला जाएगा, ठीक है। जो इसके पीछे की साइड में जो ऑयल है वो यहाँ से रिटर्न चला जाएगा, राइट। अब मैं अगर बात करूं कि हमें कोर्स पिच चाहिए तो यहाँ से हमारा ऑयल आएगा, then ये क्या हो जाएगी इसकी, अब यहाँ पे एक वाल लगा हुआ है, क्रॉस वाल, ऐसे मल्टी पाथ वाल है यहाँ पे, उसको हम स्लाइड करते हैं तो एक बार ये ऑयल की मेन लाइन हो जाएगी और ये हो जाएगी रिटर्न लाइन। जब उसको हम थोड़ा स्लाइड करेंगे तो उससे ये स्लाइड वाल इसको हम बोलते हैं, तो उससे क्या होगा, ये हो जाएगी ऑयल की मेन लाइन और ये क्या हो जाएगी रिटर्न लाइन। मतलब एक बार हमारा स्प्रिंग इस साइड में हो जाएगा, एक बार हमारा स्प्रिंग इस साइड में हो जाएगा पिस्टन। तो जब फाइन पिच था तो अब ये ऑयल की लाइन हो गई है, तो ये क्या हो जाएगी, अब कोर्स पिच ऑयल की लाइन हो जाएगी और यहाँ से जो फाइन पिच की लाइन थी वहाँ से हमारा ऑयल रिटर्न चला जाएगा। तो ये प्रोसेस है, यहाँ से जब ऑयल आएगा तो हमारे प्रोपेलर को यहाँ से अंदर की तरफ पुश करेगा, हमारे पिच का प्रोपेलर का कोर्स पिच हो जाएगा, जो एंगल है वो इंक्रीज हो जाएगा, और जब कोर्स पिच हो जाएगा तो हमारे प्रोपेलर का जो आरपीएम है वो डिक्रीज हो जाएगा, राइट। तो ये हमारा डबल एक्टिंग प्रोपेलर था। अब अगर हम बात करें constatnt speed propeller की, तो यार constatnt speed propeller की मैं अगर बात करूं तो उसमें आरपीएम गवर्नर का जो मेन रोल है, आरपीएम गवर्नर, तो यार आरपीएम गवर्नर क्या करता है, सेंस करता है हमारे प्रोपेलर के आरपीएम को। वो सेंस करता है कि यार आरपीएम ड्रॉप हो गया। अब आरपीएम गवर्नर ही यहाँ पे हमारे ऑयल को भेजता है कि भाई किस साइड ऑयल जाना चाहिए, हमें फाइन पिच चाहिए कि कोर्स पिच चाहिए। अगर हमारे प्रोपेलर का आरपीएम ड्रॉप हो गया तो वो फाइन पिच वाले ऑयल में लाइन में ऑयल को सेंड सेंड कर देगा ताकि हमारे प्रोपेलर की जो आरपीएम वो मेंटेन रहे। तो ऑयल हमारा फाइन पिच वाले में जाना है या कोर्स पिच वाले में जाना है, वो आरपीएम गवर्नर जो है वो डिसाइड करता है, वो गवर्न करता है उसको कि यार हमारे प्रोपेलर की आरपीएम ड्रॉप हो रही है या फिर हमारे प्रोपेलर की आरपीएम इंक्रीज हो रही है, उसके हिसाब से ही हमारे प्रोपेलर की पिच जो है वो कोर्स और फाइन की लाइन में वो ऑयल को सेंड करता है और प्रोपेलर की जो पिच है वो फाइन और कोर्स होती है। तो उसको हम बोलते हैं constatnt speed propeller. उसमें आरपीएम गवर्नर का एक मेन रोल प्ले करता है। तो डबल एक्टिंग भी हो गया, सिंगल एक्टिंग भी हो गया और कांस्टेंट स्पीड भी I hope आपको समझ में आ गया होगा इससे।